आज हम दुल्हन के लिए यानी कि नवरे के लिए शाही मस्तानी साड़ी बनाने वाले हैं और ये वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है क्योंकि ये साड़ी दुल्हन के लिए है तो साड़ी को हम बहुत ही खूबसूरती से सजाने वाले हैं। इसके साथ मैंने साड़ी पिन भी बनाई हुई है, प्लेट्स में मोतियों का काम किया हुआ है और मैचिंग का मास्क भी बनाया हुआ है। Hello friends, welcome to my channel. आज हम शाही मस्तानी साड़ी बनाने वाले हैं। इसके लिए दो ही नाप की ज़रूरत होती है, पहला है लंबाई और दूसरा है सीट घेर। यहाँ लंबाई भी 38 है और सीट घेर यानी कि हिप साइज़ भी 38 है। जहाँ पर हम सलवार बांधते हैं वहाँ से नाप लेना है, टेप को सीधा रखना है और जहाँ पे एड़ी टच हो रही है वहाँ तक हमें नाप लेना है। यानी यहाँ से यहाँ तक का जो नाप हुआ ये हुआ लंबाई का नाप, ये भी 38 है। और दूसरा हमें हिप साइज़ लेना है, यहाँ से ये पूरा राउंड करके हमें नाप लेना होता है। ये सीट घेर है और ये भी 38 है। अस्तर के लिए मैंने 2 मीटर कपड़ा लिया हुआ है। ये इस तरह से भी फोल्ड है और नीचे का भी फोल्ड वाला भाग है और यहाँ से फोल्ड वाला भाग है और इस ओर से खुला हुआ है। अब हम सबसे पहले लंबाई का नाप लेंगे। लंबाई है 38, 38 इंच, तो ये 38 इंच ही है कपड़ा। अब दूसरा नाप हम लेंगे सीट घेर का। सीट घेर भी 38 है तो इसका चौथा हिस्सा हमें लेना होता है क्योंकि ये चार पल्ले हैं इसलिए इसके चार भाग हम कर लेंगे। तो 38 का चौथा हिस्सा हुआ साढ़े नौ, नाइन एंड हाफ। इसमें हमें 2 इंच प्लस करना होता है यानी साढ़े दस, साढ़े ग्यारह। यहाँ पर मैं बारह इंच ले रही हूँ यानी मैंने ढाई इंच प्लस किया है। मार्किंग कर लेनी है। अब आसन बनाने के लिए सीट घेर का तीसरा हिस्सा हमें लेना होता है। तो सीट घेर है 38, इसका तीसरा हिस्सा हुआ 12.6 इंच। तो यहाँ से हम मान लिया जाए 13 है, 13 इंच है, तो इसमें एक इंच हम प्लस करेंगे यानी 14 इंच पर मैं मार्किंग कर रही हूँ। सीट घेर का तीसरा हिस्सा प्लस एक इंच, इस तरह से हमें नाप लेना है, मार्किंग कर लेनी है।
अब यहाँ से तीन इंच हमें आगे जाना होता है। तीन इंच आगे गए, मार्किंग कर ली और कॉर्नर से एक इंच इस तरह क्रॉस में टेप रखनी है और एक इंच पर हमें मार्किंग कर लेनी है और इसे गोलाई दे देनी है। नीचे से फुल साइज़ के लिए आठ इंच लेना होता है, एट इंच मार्किंग कर लेनी है और इस पॉइंट और आसन वाले इस पॉइंट को मिलाते हुए मार्किंग करके इसकी कटिंग कर लेनी है। अब ये हमने कट कर लिया है और ये इस तरह से दो पल्ले बन गए हैं, ये एक और ये दूसरा। साड़ी सात मीटर दस सेंटीमीटर की है। अब पल्लू कट करने के लिए लंबाई का दो गुना प्लस पंद्रह इंच, लंबाई है अड़तीस इंच यानी अड़तीस, अड़तीस और पंद्रह, थर्टी एट एक बार, थर्टी एट दूसरी बार और फिफ्टीन इंच।
ये थर्टी एट दूसरी बार हो गया और इसमें फिफ्टीन इंच और प्लस करना है, यानी अड़तीस, अड़तीस और पंद्रह, लंबाई का दोगुना प्लस पंद्रह इंच।
इस तरह से हमें पल्लू का नाप लेना होता है। नाप लेने के बाद अब पल्लू को इस तरह से पकड़कर सीधा हमें ऊपर तक कट कर लेना है।
अब ये पंद्रह इंच हो गया। इस तरह से इसे मोड़ना है और यहाँ से कट करके पल्लू अलग कर लेना है।
अब पल्लू हमने कट कर लिया है और जो हरा रंग है यानी जो मेन पल्लू है वो हमारे सीधे हाथ की ओर है, यानी कि राइट हैंड की ओर है और हमारी ओर वाली बॉर्डर हमें कट नहीं करनी। जो ऊपर वाली बॉर्डर है यहाँ से पंद्रह इंच, फिफ्टीन इंच हम अंदर चले गए, एक निशान लगा लिया और इस तरह से क्रॉस में मार्किंग कर ली। अब इसे कट करके ये वाला कपड़ा अलग कर देना है। अब इसे हमने कट कर लिया है। अब हम सलवार के पल्लू कट करने के बाद अब हम सलवार कट करेंगे। यहाँ कुछ साड़ी प्लेन है और यहाँ पर प्रिंट है। अब हम यहाँ से सलवार कट करेंगे और सलवार कट करते समय हमें ये भी ध्यान रखना है कि ये प्रिंट उल्टी ना आ जाए, यानी सलवार का पैर वाला भाग इस तरह से हमें रखना है कि ये प्रिंट बराबर आए, पैर वाला भाग उस ओर नहीं जाना, क्योंकि यहाँ पे पिकॉक यानी मोर बना हुआ है और ये प्रिंट उल्टी ना आ जाए, इस बात का हमें ध्यान रखना है। अस्तर के कपड़े को साड़ी पर रखकर हमने यहाँ से मार्किंग कर ली, यहाँ से मार्किंग कर ली और यहाँ से हमने थोड़ा सा बड़ा लेकर मार्किंग की है, यानी सवा इंच बड़ा है यहाँ से और ये हमने मार्किंग कर ली। यहाँ से भी सवा इंच बड़ा करके हमने मार्किंग की है और ऊपर से जहाँ तक बॉर्डर है वहाँ तक हमने एक्स्ट्रा कपड़ा रहने दिया है। अब सलवार को हटाकर हमें ये कट कर लेना है और इसी तरह का एक और पल्ला कट कर लेना है। पल्लू और दोनों सलवार कट करने के बाद अब हम काष्टा कट करेंगे। जो हमारी लंबाई होती है, लंबाई है थर्टी एट, इसमें फाइव इंच प्लस करना है। थर्टी एट के बाद एक दो तीन चार पाँच, हमने फोर्टी थ्री पर मार्किंग की और यहाँ से इसे कट कर लेना है।
इसे हमने कट कर लिया है और दूसरी ओर की बॉर्डर को हमने हटा लिया है, यहाँ की बॉर्डर हमें रहने देनी है। अब ये वाला भाग यहाँ से हमें आसन का हिस्सा यानी क्रच का हिस्सा कट करना है इस तरह से। इसके लिए हम अस्तर के कपड़े को इस पर रखेंगे, मार्किंग कर लेंगे और मार्किंग करने के बाद इसे कट कर लेना है। अब हमने आसन का हिस्सा कट कर लिया है और जिस ओर से हमने आसन का हिस्सा कट किया है, अब इस कोने से हमें क्रॉस में टेप रखनी है। सात इंच पर मार्किंग करके इसे गोलाई देते हुए कट कर लेना है। इस काष्टे को कट करते समय इतना ध्यान रखना है कि बॉर्डर हमारी ओर है और हमारे सीधे हाथ की ओर हमने क्रच काटा है यानी आसन वाला भाग काटा है और उल्टे हाथ की ओर यानी बाएं हाथ की ओर सात इंच पर मार्किंग करके गोलाई दी है। ये दो मीटर कपड़ा बचा हुआ है और दोनों ओर की बॉर्डर हमें अलग करनी है। दोनों ओर की बॉर्डर हमने कट करके अलग कर ली है। अब एक ओर से हमें बिल्कुल बीच में निशान लगाना है। ये साढ़े छत्तीस इंच लंबा है और सवा अठारह पर मैंने निशान लगाया है। यदि आप चाहें तो इस तरह से फोल्ड कर लें और बिल्कुल बीच में एक निशान लगा लें। अब इसके बाद यहाँ से उस वाले कोने तक हमें एक मार्किंग करनी है। अब हमने इसे मार्किंग कर लिया था और फिर इसे कट कर लिया है। कट करने के बाद ये वाले पल्ले जो दोनों बराबर हैं, इसे इस तरह से घुमाते हुए हमें इसे यहाँ जॉइंट कर देना है। इसके लिए इस तरह पलटाएंगे, यहाँ सिलाई लगा लेंगे और इसके बाद जो हमने दोनों ओर से बॉर्डर निकाली हुई थी उसे इस क्रॉस वाले भाग में जोड़ना है। दोनों पल्ले जोड़ लेने के बाद नीचे से हमने लेस लगा ली है और ये लंबा सा पट्टा तैयार हो गया है। अब इसी पल्ले के आखिरी छोर में यानी यहाँ पर हमें ये अस्तर का कपड़ा रख देना है और आसन वाला भाग और ये भाग मार्किंग कर लेनी है और इसे कट कर देना है। अभी हमने कट कर लिया है और कट करने के बाद जो सीधा भाग है ऊपर का, कमर की ओर का, वहाँ पहला निशान हमने पाँच इंच पर लगाया। इसके बाद आठ आठ इंच पर हमने पूरे पल्ले में निशान लगा लिए हैं। अब पहला वाला निशान हमें छोड़ देना है पाँच इंच वाला। इसके बाद आठ इंच वाले निशान को इस तरह से पकड़ना है और इस पाँच इंच वाले निशान पर रख देना है। इसी तरह दूसरा निशान भी हमें पकड़कर बिल्कुल पाव इंच के अंतर पर, यहाँ से बिल्कुल थोड़ा सा अंतर होना चाहिए एक प्लेट और दूसरी प्लेट में, इस तरह से रखते जाना है एक के ऊपर एक प्लेट।
अब ये सारी प्लीट्स ले ली है। अब यहाँ सिलाई लगाकर इसे फिक्स कर देना है। इससे पहले इसे कट कर लेना है थोड़ा सा और इसके बाद एक और एक दो इस तरह सिलाई लगा लेनी है दो बार फोल्ड करके। अभी हमने सारी प्लेट्स ले ली है और इस ओर से एक प्लेट हमने ये ली और उसके नीचे की एक प्लेट को पकड़कर टाँका लगा लिया। अब इसमें एक ही प्लेट को पकड़ा नीचे वाली और टाँका लगा लिया। इस ओर हमने टाँके नहीं लगाए हैं और इसमें हमने अंतर भी ज़्यादा नहीं रखा। अंतर इसलिए ज़्यादा नहीं रखा क्योंकि बिल्कुल सीधी प्लेट चाहिए थी। इस तरह से यदि हम देखें, ये कमर वाला भाग है, हम्म, ये पैर है, और यदि किसी को इस तरह बिल्कुल सीधी प्लीट चाहिए और ये पैर भी दिखाई ना दे तो यहाँ पर नीचे की ओर दो प्लीट बिल्कुल सीधी ले लेनी चाहिए, बिल्कुल सीधी, मतलब क्रॉस में नहीं आना चाहिए ये, यहाँ से यहाँ तक का भाग सीधा, और दो प्लीट हमने बिल्कुल सीधी ले ली। और यदि किसी को इस पैर से होते हुए इस तरह प्लीट चाहिए शाही मस्तानी की, तब इसमें हमें यहाँ पर गैप रखना होता है, थोड़ा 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 गैप रखना होता है इस तरह से, तो ये प्लीट अपने आप इस तरह आ जाती है। अब ये जो हमने सलवार काटी थी इसे उल्टा रखना है, ये पैर की ओर का भाग है। अब इस पर हमें अस्तर रख देना है और नीचे से हमें थोड़ा सा फोल्ड करना है पीछे की ओर, और यहाँ से इस तरह रख कर जोड़ लेना है। यहाँ से बिल्कुल सीधा जोड़ लेना है, वहाँ से भी बिल्कुल सीधा जोड़ लेना है। अब ये जो हमने एक्स्ट्रा का भाग काटा हुआ था इसमें हमें यहाँ से सिलाई लगाना शुरू करना है और दो तीन चिमटियाँ ले लेनी है। इस तरह चिमटियाँ लेने से ये भाग बराबर हो ज-, हो जाएगा और फिर यहाँ पे हमें सिलाई लगा लेनी है। और ये भाग भी हमने बड़ा लिया हुआ है तो ऊपर से यहाँ भी हमें दो चिमटियाँ लेनी है किनारी में, बीच में नहीं लेनी हमें, यहाँ किनारी में ले ली और इस भाग को भी पूरा जोड़ लेना है। इसके बाद यहाँ भी दो चिमटियाँ ले लेनी है और इसे जोड़ते हुए इस ओर भी हमें दो से तीन चिमटियाँ ले लेनी है और सिलाई लगा लेनी है। हमने सिलाई लगा ली है। अब जो हमने प्लीट वाला भाग तैयार किया था इसमें ये जो क्रच वाला भाग है इसे यहाँ पर जोड़ना है हमें, मतलब पैर वाला जो हिस्सा है ये हमारे उल्टे हाथ की ओर आएगा, सीधे हाथ की ओर हमारा कमर वाला भाग आएगा और इस पर ये प्लीट वाला भाग हमें उल्टा रख देना है अपनी ओर वाली साइड में। इस तरह यहाँ सिलाई लगाकर जोड़ लेना है और यहाँ भी सिलाई लगाकर जोड़ लेना है और उस ओर वहाँ पल्लू जुड़ेगा। तो पल्लू में जो हमने पंद्रह इंच एक्स्ट्रा वाला भाग लिया था ये बड़ा वाला भाग जो है ये नीचे की ओर आएगा और जो पंद्रह इंच हमने कम किया हुआ था ये ऊपर की ओर आएगा। इस वाले आसन वाले भाग से यहाँ से चार इंच नीचे इस तरह हमें इसे रखना है, सिलाई लगा लेनी है और यहाँ से चिमटियाँ लेते हुए यहाँ से एक इंच नीचे तक ये पूरा पल्लू हमें जोड़ लेना है, इस तरह चिमटियाँ लेते हुए यहाँ तक। वहाँ हमने पल्लू भी जोड़ लिया है और इस ओर से प्लीट भी जोड़ ली है। बस इतना ही ध्यान रखना है कि प्लीट उल्टी होगी, पल्लू सीधा होगा। और इस हाथ पर, सीधे हाथ पर, राइट हैंड पर कमर वाला भाग और इस ओर पैर वाला भाग। अब इसी तरह से हम दूसरा पल्ला लेंगे। इसमें भी हम हमारे बाएं हाथ की ओर पैर वाला भाग रखेंगे और सीधे हाथ की ओर, राइट हैंड की ओर हम कमर वाला भाग रखेंगे। अब जो हमने काष्टा काटा हुआ था, अब इस सीधे पल्ले पर हमें काष्टा उल्टा रखना है। आसन वाले भाग से आसन वाला भाग जोड़ लेना है और इस ओर जो बॉर्डर है, बॉर्डर को बॉर्डर पे रखना है और यहाँ से पाँच से छः इंच तक बिल्कुल सीधी सिलाई लगा लेनी है। इसके बाद ये जो भाग है इसे चिमटियाँ ले लेकर हमें आसन तक जोड़ लेना है। यहाँ तक हमें बारीक बारीक चिमटियाँ लेनी है और इस पल्ले को यहाँ तक जोड़ लेना है। यहाँ से बिल्कुल सीधा जोड़ना है और यहाँ तक भी बिल्कुल सीधा जोड़ना है, पाँच से छः इंच। काष्टे को जोड़ लिया है। अब दूसरा पैर जहाँ पे पल्लू जुड़ा हुआ था इसे लेना है और इस पर इसे उल्टा रख देना है और आसन वाला भाग इस ओर से भी सिल लेना है और पल्लू को अंदर रखकर, प्लीट को अंदर रखकर दूसरे पैर का आसन वाला भाग और यहाँ का आसन वाला भाग भी सिल लेना है। क्रच का भाग यानी आसन का भाग इस तरह से सिलने के बाद इसे इस तरह से रखना है और इस भाग में भी सिलाई लगा लेनी है। अब ये हमने सिलाई लगा ली है, अब इसे सीधा कर लेना है। ये पीछे वाला हिस्सा है जहाँ ये पल्लू आया हुआ है और ये काष्टा है। अब काष्टे को हमें इस तरह प्लेट लेनी है और प्लेट का बीच वाला भाग और ये सिलाई वाला भाग इसे बराबर लेते हुए यहाँ सिलाई लगा के फिक्स कर देना है। पीछे की प्लीट फिक्स करने के बाद अब इसे इस तरह से रखना है और ये सिलाई वाला भाग और ये कोने वाला भाग, इसके बीच वाला भाग में हमें यहाँ पे प्लीट फिक्स करनी है। प्लीट का बिल्कुल बीच वाला भाग लेना है और इसे यहाँ पे फिक्स कर देना है और ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसे अंदर की ओर फोल्ड कर देना है और यहाँ से सिलाई लगाकर इसे फिक्स कर लेना है। अब ये मैंने बॉर्डर ले ली है कमर घेर के बराबर। अब ये सिलाई और ये भाग, इसके बिल्कुल बीच में हमें बॉर्डर को सीधा रखना है और किनारी वाला भाग अंदर जाने देना है और यहाँ से सिलाई लगाकर पूरे गोल घेरे में बॉर्डर को जोड़ लेना है। इसके बाद यहाँ पर मैंने आखिरी छोर में इस ओर भी और उस ओर भी दो बार फोल्ड करके सिलाई लगा ली थी। अब इस तरह गोल घेरे में जोड़ने के बाद इसे ऊपर फोल्ड कर देना है और यहाँ सिलाई लगा लेनी है। इस ओर जॉइंट आने से ये होता है कि पल्ला जब इस तरह से आ जाता है इसके ऊपर तो ये जॉइंट दिखाई नहीं देता। अब ये साड़ी तैयार हो गई है। क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो गई है इसलिए जो प्लीट में मैंने मोती का वर्क किया हुआ है, पल्लू में मोती का वर्क किया हुआ है और जो मैंने पैच बनाए हैं, साड़ी पिन बनाई है और मास्क बनाया है, इसे हम अगले वीडियो में देखेंगे।